हेलो एवरीवन, हाँ, आज हम एक और नई वीडियो लेके आए हैं। इस नई वीडियो में हम देखेंगे हम कैसे जो हम Docker के साथ अपना जो MySQL का डेटाबेस है हम उसको कैसे चला सकते हैं। मीन्स कि हम Docker में एक कंटेनर रन करेंगे with the help of MySQL database. हम दो कंटेनर रन करेंगे, एक हम करेंगे अपने प्रोजेक्ट के लिए और दूसरा हम कंटेनर रन करेंगे MySQL database के लिए। और उसमें हम क्या करेंगे, हम जो MySQL का रूट का पासवर्ड है और उसका लॉगिन सेट करेंगे और उसमें हम एक डेटाबेस क्रिएट करेंगे और उसमें कुछ डेटा ऐड करके हम उसको जब कंटेनर रन होगा तो उसके थ्रू हम उस डेटा को फेच करेंगे। ठीक है, तो ये हम हमारे पास एक जो बेसिक application है Node.js की और विद हम MySQL के साथ हम दोनों को कंटेनर को रन करेंगे। ठीक है, तो उसमें हम देखेंगे किस तरीके से जो MySQL है हम उसको कंटेनर में कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, हमारे पास एक डायरेक्टरी स्ट्रक्चर है यहाँ पे, जिसमें हमारे पास दो फोल्डर हैं, एक ऐप का फोल्डर है, एक डेटाबेस का, और उसके बाहर एक हमारे पास जो है Docker composer dot Y M L file पड़ी हुई है। ठीक है, तो हम सबसे पहले जो हमारा ऐप का फोल्डर है हम इसको ओपन करते हैं। अब इसमें आप देखोगे इसमें हमारे पास जो नोड के मॉड्यूल्स हैं, एक हमारे पास Docker फाइल है और एक हमारे पास entry point dot S H file है, और दो हमारे पास जो डिपेंडेंसी किया है, एक पैकेज लॉक फाइल है और एक पैकेज डॉट जेसन फाइल है हमारे पास। ठीक है, अब इसके बाद एक हमारे पास यहाँ पे क्या है, हाँ, हमारे पास एक जो server dot J S file है। तो मेन जो हमारा रन होगी, हमारी जो फाइल चलेगी, कंटेनर चलेगी, वो हमारी सर्वर डॉट जे एस से चलेगी। ठीक है, अब उसके बाद हमारे पास डेटाबेस का एक फोल्डर है जिसमें हमारे पास क्या है, एक डीबी बैकअप नाम से हमने एक एसक्यूएल फाइल बनाई हुई है। मैं इसको अगर ओपन करता हूँ तो इसमें एक हम क्या करेंगे, एक फाइल है जिसमें हम एक स्टूडेंट नाम का टेबल बनाएंगे और उस टेबल के अंदर हम दो एंट्री करेंगे अपनी। ठीक है, ये हम दो एंट्री करेंगे उसमें, और ये एंट्री हमारी क्या होगी, जब हमारा कंटेनर बनेगा तो कंटेनर के अंदर जो हमारा MySQL का एक कंटेनर रन होगा उसके अंदर ही ऑटोमेटिकली क्या करेगा, इस फाइल की हेल्प से एक डेटाबेस क्रिएट करेगा और उसमें एक टेबल बना देगा। ठीक है, अब उसके अंदर ही हमारे पास साथ में एक Docker फाइल है। ठीक है, ये हमारी Docker फाइल है, तो हम इसको भी समझेंगे। और लास्ट में हमारे पास जो इन दोनों के बाहर फोल्डर के बाहर एक Docker कंपोज फाइल पड़ी हुई है। ठीक है, तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप इसको समझते हैं किस तरीके से हम क्या फाइल है हमारी और किस तरीके से हम इसको रन करेंगे। ठीक है, कंपोजर की हेल्प से। तो उससे पहले अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे आपको हमारी सबसे आने वाली लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल जाएगी, उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने जो ऐप का फोल्डर है इसके अंदर जो हमारी Docker फाइल है इससे शुरू करते हैं, ठीक है। तो अगर आप किसी ने हमारी लास्ट वाली एक हमने सैंपल वीडियो के लिए जो एक हम किस तरीके से कंटेनर सिंपल जो टेस्टिंग के लिए कंटेनर कैसे रन करते हैं तो वो वीडियो मैंने डाली है, तो प्लीज़ आप उसको एक बार चेकआउट करो। उस उसमें मैंने बताया भी किस तरीके से हमारी जो Docker फाइल है उसका जो बेसिक स्ट्रक्चर किस तरीके से वर्क करता है, ठीक है। तो सेम हम इसी इस वीडियो में भी समझेंगे जो हमारी Docker फाइल है वो किस तरीके से वर्क करती है। तो यहाँ पे जब हमारी ऐप के अंदर हमारी Docker फाइल है तो सबसे पहले हमने ऊपर देखिए जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, जब हमारी Docker फाइल बनती है तो हम उसकी जो डिपेंडेंसी रहती है वो Docker फाइल जिसके लिए हम बना रहे हैं, लाइक प्रोजेक्ट के लिए बना रहे हैं या डेटाबेस के लिए बना रहे हैं या किसी और सर्विस के बना के लिए बना रहे हैं, तो हमारी जो Docker फाइल रहती है उसमें हम सबसे पहले अपनी जो रिक्वायरमेंट होती है उस सर्विस को हम डिक्लेयर करते हैं। जैसे हम इस फाइल को बना रहे हैं नोड के लिए, तो यहाँ पे हमारे पास जो नोड का रहेगा हम ऑफिशियल है नोड की जो 16 वर्जन है उसको हम अपने कंटेनर में इंस्टॉल करेंगे। और उसके बाद जो हमारी वर्क डायरेक्टरी रहेगी, ठीक है, तो यहाँ पे जो work directory work D I R का हमारा एक कमांड रहती है जिसको हम यूज़ करेंगे। तो ये हमारा जब हमारा कंटेनर रन होगा तो हमारा जो भी फाइल का स्ट्रक्चर रहेगा वो इसके अंदर रहेगा, ठीक है। तो ये हमने एक पाथ सेट कर दिया, जो हमारा प्रोजेक्ट रन होगा कंटेनर के अंदर वो इस पाथ पे रन होगा, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, हाँ, जो एक ये डिपेंडेंसी है तो जब हम इंस्टॉल कर लेंगे, ये हमारी वर्क डायरेक्टरी में हम चले जाएंगे, तो उसके अंदर हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले अपना जो है उसको कंटेनर को अपडेट करेंगे, ठीक है। कंटेनर को अपडेट करने के बाद ये एक डिपेंडेंसी है जो हम इंस्टॉल करेंगे। ये डिपेंडेंसी क्या करेगी, जब जब तक कि हमारा MySQL का कंटेनर रन नहीं हो जाता, जब तक हमारी MySQL की सर्विस रन नहीं हो जाती, तब तक क्या करेगा, ये वेट करेगा। जब वो MySQL की सर्विस रन हो जाएगी तब ये हमारी application आगे जो ये कंटेनर है आगे प्रोसेस करेगा, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारे पैकेज के जो हमारे मॉड्यूल हैं, नोड के मॉड्यूल हैं, तो उनकी सारी डिपेंडेंसी जो क्या होती है वो हमारी पैकेज लॉग फाइल में होती है और पैकेज डॉट जेसन फाइल में होती है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एक स्टार ऑपरेटर की वाइल्ड कार्ड की मदद से हमने क्या करा है, जितने भी पैकेज की फाइल होंगी उनको सेम जो है डॉट स्लैश डायरेक्टरी जो कि हमारी ये है वर्क डायरेक्टरी, इसके अंदर ही कॉपी कर देगा, ठीक है। फिर उसके बाद हमने जो नो अब इसको हमने कॉपी तो कर लिया, बट हमें नोड की मॉड्यूल की डिपेंडेंसी भी चाहिए, तो उसको हम क्या करेंगे, ये क्या करेगा, ये हम कमांड रन करेंगे run N P M C I. तो सी आई क्या है, कंटिन्यूस इंटीग्रेशन है जो, वो क्या करेगा, हमारी जितनी भी इसकी पैकेज डॉट जेसन में हमारी डिपेंडेंसी होगी वो इंस्टॉल कर देगा, ठीक है, हमारे इस फोल्डर के अंदर जो हमारी वर्क डायरेक्टरी का फोल्डर है, ठीक है। अब उसके बाद जो भी हमारी बंडल ऐप सोर्स है, जो भी इसके अंदर सोर्स फाइल है, लाइक हमारी Dockerfile पड़ी हुई है, ठीक है, ये पड़ी हुई है, एंट्री पॉइंट पड़ी हुई है, server dot J S file पड़ी हुई है, तो ये सारी फाइलों को क्या करेगा, कॉपी कर देगा इस फोल्डर के अंदर, ठीक है, हमारी वर्क डायरेक्टरी के अंदर। अब एक्सपोज किसमें होगा, एक्सपोज जो होगा ये 3001 पोर्ट यूज़ करेगा, ठीक है। अब जिसको जब ये यूज़ करेगा तो इसको हम जब लोकल पे चलाते हैं तो हम npm स्टार्ट करते हैं, तो सेम हमें क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर एक कंटेनर के अंदर एक कमांड चलानी पड़ेगी npm स्टार्ट, जिससे हमारा क्या होगा, ये जो ऐप का कंटेनर है वो ऑटोमेटिकली रन हो जाएगा, ठीक है। अब ये हमारी होगी जो Dockerfile थी हमारे प्रोजेक्ट की, ऐप की Dockerfile, ठीक है। अब उसके बाद हमारे पास एक फाइल आती है ये entry point dot S H, ठीक है। ये जो मैंने आपको बताया ये हम किस लिए यूज़ करेंगे, जब तक कि हमारी जो MySQL की सर्विस है हम उसकी वेट करेंगे, मतलब जब वो चल जाएगी MySQL की सर्विस तब हम क्या करेंगे, अपनी जो नोड की application है वो स्टार्ट करेंगे। तो ये एंट्री पॉइंट हमने उसके लिए एक एस एच डॉट हमारी शेल स्क्रिप्ट बनी हुई है, ठीक है, तो ये हम उसके लिए यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। अब देन ये हमारी पैकेज डॉट लॉक फाइल आ गई एंड ये पैकेज डॉट जेसन, इसके अंदर हमारी कुछ डिपेंडेंसी है, ठीक है, प्रोजेक्ट को रन करने के लिए। अब जो हमारी मेन फाइल है वो हमारी है server dot J S file. अब इसमें अगर आप देखोगे हमने एक्सप्रेस को इंस्टॉल किया हुआ है, MySQL को यूज़ किया हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे भी हमारा पोर्ट जो है 3001 है, ये हमने कनेक्शन बनाया हुआ है, ठीक है। कनेक्शन बनाने के लिए हमारा एक फंक्शन होता है जिससे हम कनेक्शन बनाते हैं, जो होस्ट रहेगा डीबी। अब ये मैं आपको डीबी समझाऊंगा, ये डीबी होस्ट क्यों आएगा हमारा यहाँ पे, ठीक है। और जो यूज़र हमने रूट डिफाइन किया है, पासवर्ड हमने ये मैंने अपने रेफरेंस के लिए रखा है रेड हैट 123, आप कुछ भी रख सकते हो। डेटाबेस का नेम भी आप कुछ भी एज you like आप रख सकते हो, ठीक है। देन ये हमारे आ, हमने एपीआई के कुछ राउट्स बनाए हैं। फर्स्ट जो अगर स्लैश राउट आएगा तो ये क्या करेगा, जो हमारा डेटाबेस के अंदर टेबल क्रिएट होगा स्टूडेंट नाम का, वो उससे सारा डाटा फेच करके ये हमें रिटर्न कर देगा, ठीक है। देन उसके बाद ये हमने टेस्ट के लिए बनाया, अगर हम टेस्ट लगाएंगे तो सिंपली ये क्या करेगा, हेलो प्रिंट कर देगा। और इसी तरीके से हमने इसको क्या करा, ऐप को जो हमने अपने पोर्ट पे रन करवा दिया, लिसन करवा दिया, कौन से पोर्ट पे, 3001 पोर्ट पे, ठीक है। ये हमारा server dot J S file का था। अब हम चलते हैं, हम ऐप को बंद कर देते हैं। अब हमारे पास ये डीबी का एक फोल्डर है, ये मैंने आपको बता दिया था। अब ये नीचे डीबी के अंदर हमारी Dockerfile है, ठीक है। अब सेम वही चीज़ जैसे हमने नोड application के लिए जो नोड का वर्जन 16 यूज़ किया था, अब उसी के लिए सेम हमने MySQL के लिए किया है। MySQL के लिए हम क्या करेंगे, 8 वर्जन जो है MySQL का यूज़ करेंगे, ठीक है। अब वो कर दिया। अब उसके लिए अब उस MySQL जब हमारा कंटेनर रन होगा तो उसका जो डेटाबेस है और रूट का पासवर्ड है वो हमने यहाँ पे सेट कर दिया। तो रूट का पासवर्ड सेम ऐसे जो हमने मैंने आपको बताया था, जो भी आप रखना चाहते हो, जैसे मैंने रेड हैट 123 रखा है, आप भी कुछ भी रख सकते हो। सेम MySQL का डेटाबेस है, ये भी आप कुछ रख सकते हो। और जो अब जो MySQL का डिफ़ॉल्ट पोर्ट होता है वो 3306 होता है, ठीक है। तो ये इस पर एक्सपोज होगा। एंड देन ये देखो अब जब ये कंटेनर रन हो जाएगा, ठीक है, ये MySQL का कंटेनर रन होगा तो क्या करेगा, जो भी हमारी डॉट, ये देखो ये जो हमारा डॉट जो इसी के अंदर, इसी डीबी के अंदर ये फाइल पड़ी हुई है, डीबी का बैकअप, इसको जो ये इनिशियल पॉइंट होता है हमारे डेटाबेस के कंटेनर का, ठीक है। अब इसके अंदर क्या करेगा, ये ऑटोमेटिकली इसको जो भी हमारा डेटाबेस, जो भी हमने इस फाइल के अंदर जो भी डेटा होगा, जैसे टेबल क्रिएट करना है तो ऑटोमेटिकली क्या करेगा, एक डेटाबेस बना देगा। किस नाम से, डेटाबेस बना देगा इस नाम से, और जो भी इस फाइल के अंदर हमने क्वेरीज लिखी हुई है MySQL की, वो ऑटोमेटिकली इस डेटाबेस के अंदर रन कर देगा, ठीक है। तो ये हमारा इनिशियली पॉइंट होता है जिसमें हम अपनी SQL की फाइल को सीधा डायरेक्टली जब कंटेनर रन होता है तो अपनी फाइल को जो होती है SQL की उसको सीधा इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इस फाइल का कंसेप्ट है डेटाबेस की फाइल, Docker फाइल का, ठीक है। I hope ये आपको अच्छे से समझ लग गया होगा, ठीक है। अब ये दोनों की आपको अंडरस्टैंडिंग होगी। अब हम आते हैं अपनी जो मेन Docker कंपोज फाइल होती है, ठीक है। तो ये Docker कंपोज फाइल है। तो अब Docker कंपोज फाइल का जो सिंटैक्स है वो कुछ आ, अलग तरीके का होता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो हम उसका वर्जन डिफाइन करते हैं, आप वर्जन कुछ भी रख सकते हो, अपने केस में मैंने थ्री रखा है, आप थ्री पॉइंट ज़ीरो समथिंग कुछ भी रख सकते हो, ठीक है। अब जो पहला ऊपर पैरामीटर आता है उसमें हम सर्विसेज लेते हैं। अभी सर्विसेज हमारी Docker file Docker compose file में सर्विसेज कौन कौन सी होगी। अब ये खुद ये देखो, हमारी जो पहली सर्विस है वो डीबी है, आप कुछ भी डिक्लेयर कर सकते हो। अब डेटाबेस के लिए मैंने क्या करा, मैंने डीबी नाम ले लिया, ठीक है। अब जब इसकी बिल्ड बनेगी, ठीक है, तो बिल्ड कहाँ से बनेगी, जब भी हम कोई भी बिल्ड बनाते हैं तो जब बिल्ड बनती है तो वो Docker फाइल से ही बनती है, ठीक है। तो बिल्ड बनाने के लिए हमने इसको कहा जो कंटेक्स्ट है वो तुम कहाँ से उठाओ, डॉट स्लैश डीबी से। अब डॉट स्लैश डीबी में जब वो जाएगा तो वो क्या करेगा, ऑटोमेटिकली Docker फाइल को ढूंढेगा, ठीक है। तो इसको जब Docker फाइल मिलेगी तो ये ऑटोमेटिकली उसकी क्या करेगा, बिल्ड बनाएगा, ओके, बैकग्राउंड में इसकी बिल्ड बनेगी। अब देखो ये चीज़ आपको अभी यहाँ पे क्लियर होगी जब मैं Docker फाइल ओपन करता हूँ। अब यहाँ पे मैंने क्या किया था, Docker फाइल वेट, हमने यहाँ पे एक ये बनाया था, है ना, हमने यहाँ पे देखो होस्ट दिया था डीबी, ठीक है। अब ये जो होस्ट आएगा डीबी, ये आएगा कंटेनर का, कंटेनर की जो सर्विस बनेगी, ठीक है। तो हम जब इस कंपोज फाइल में आते हैं तो यहाँ पे हम जो सर्विस बना रहे हैं डीबी, ठीक है। तो अब जब यहाँ पे कनेक्शन बनेगा तो वो हमारा होस्ट देखेगा डीबी, ठीक है। बाय डिफॉल्ट आप कुछ भी रख सकते हो, मतलब अगर आप यहाँ पे डिक्लेयर करोगे तो जो आपके डेटाबेस की सर्विस का नाम आप डिक्लेयर करोगे आप उसको एज अ होस्ट यूज करोगे, ठीक है। तो वही काम हमने इस फाइल में किया था, ठीक है।
अब उसके बाद जो बिल्ड बन जाएगी डॉट हमारी Dockerfile से बिल्ड बनेगी। अब ये आता है वॉल्यूम का कंसेप्ट। अब यहाँ पे हमने क्या किया, डीबी हाइफन डेटा नाम से एक वॉल्यूम डिक्लेयर करी है, जो कि क्या होगी, इसमें जो भी हमारे डेटाबेस का बैकअप रहेगा, MySQL का जो भी बैकअप रहेगा वो इस वॉल्यूम में ऑटोमेटिकली ये क्या करेगा, इसमें स्टोर कर देगा। मीन्स कि ये ऑटोमेटिकली एक वॉल्यूम बनाएगा, इसमें हमने डिक्लेयर करिया, इसमें जो भी हमारा डेटा आएगा वो ऑटोमेटिकली इस वॉल्यूम में स्टोर रहेगा। ओके, एंड then उसके बाद हमारे इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट में सेम हमने दो चीज़ें लिखनी है, जो हमारा रूट का पासवर्ड है वो डिक्लेयर करना है और उसके बाद हमारे MySQL का जो डेटाबेस है वो डिक्लेयर करना है, जो हमने लास्ट Dockerfile में किया है। ठीक है, अब उसके बाद हमारे नेटवर्क्स आ जाते हैं। अब दो हमारे यहाँ पे कंटेनर बनेंगे तो उनको दोनों को कम्युनिकेशन करने के लिए एक कॉमन नेटवर्क चाहिए होता है। ठीक है, तो वो उस नेटवर्क को हम यहाँ पे डिक्लेयर कर देंगे दोनों के लिए। ये हमने, आप कुछ भी नाम रख सकते हो, तो हमने ऐप नेटवर्क नाम से एक नेटवर्क बनाया जो कि दोनों के बीच में कम्युनिकेट करेगा। देन उसके बाद हमारी नेक्स्ट सर्विस आ जाती है ऐप की, application की। उसमें जो बिल्ड बनेगी सेम कंटेक्स्ट के अंदर डॉट ऐप वाली फाइल के अंदर देखेगा Dockerfile, Dockerfile कहाँ है, सेम हमारे ऐप के अंदर देखेगा, ऐप के अंदर उसको ये Dockerfile यहाँ से मिलेगी, यहाँ से वो उसकी बिल्ड बनानी शुरू करेगा। अब जब इसकी बिल्ड बनेगी तो एक्सपोज कौन से पोर्ट पे होगा, आप जो, जो मर्जी जिस मर्जी पोर्ट पे आप यहाँ पे एक्सपोज कर सकते हो। तो हमने हमारे केस में क्या है, 3001 पे हम एक्सपोज करेंगे। और सेम जब एक्सपोज होगा तो ये कमांड रन होगी। देखो इस कमांड में हमने क्या करा है, dot entry point dot S H. ये एंट्री पॉइंट मैंने पहले भी बताया आपको क्या करेगा, ये वेट करेगा जब तक कि हमारी ऊपर वाली ये सर्विस जो है प्रॉपरली रन नहीं हो जाती। ठीक है, तो ये उसकी वेट करेगा। इसी तरीके से हमने ये नीचे कहा है भी डिपेंड किस पे रहेगा, जो डिपेंड रहेगा ये डिपेंड रहेगा हमारे डीबी के ऊपर। ओके, तो इसकी डिपेंडेंसी डीबी के ऊपर है, जब तक वो डीबी रन नहीं होगी प्रॉपरली ये नीचे ऐप की बिल्ड नहीं बनेगी। और सेम ये भी जो नेटवर्क है सेम कॉमन नेटवर्क पे दोनों काम करेंगे। ओके, और ये हमारा नेटवर्क है, जो हमारा नेटवर्क है उसको हमने यहाँ पे डिक्लेयर करा। और ये उसका ड्राइवर है, वो ड्राइवर कौन सा यूज़ कर रहा है, वो ड्राइवर जो है ब्रिज यूज़ कर रहा है। यहाँ पे नेटवर्क भी हो सकता है, ब्रिज भी हो सकता है, और भी बहुत सारे जो नेटवर्क के ड्राइवर होते हैं वो हम यूज़ करते हैं अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट्स। ओके, और फिर जो हमने वॉल्यूम यूज़ करी है, जैसे हमने यहाँ पे वॉल्यूम यूज़ करी है, ये डिफ़ॉल्ट हमने ये डिफ़ॉल्ट नहीं है, जो हम जो आप यहाँ पे नेम मेंशन करते हो, जिस नाम से आपने यहाँ पे वॉल्यूम को डिक्लेयर करा है वही हमने यहाँ पे भी डिक्लेयर करनी है। ठीक है, ये हमने जस्ट इसको यूज़ नहीं करा बट हमने यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है। ठीक है, आप इसको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। आपको जिसका भी पाथ इसमें बैकअप लेना है तो उस वॉल्यूम को आप यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे ये हमारी जो है composer Docker dot Docker composer file है जिसको हम रन करके अभी कंटेनर बिल्ड करेंगे। आई होप ये आपको फाइल के स्ट्रक्चर और डायरेक्टरी स्ट्रक्चर समझ आ गई होगी। अब हम मैं आपको ले जाता हूँ हमारी जो Docker की डेस्कटॉप है। अब जो Docker की हमारी डेस्कटॉप application है इसमें आप देख सकते हो यहाँ ना ना तो यहाँ पे कोई कंटेनर है, ना ही कोई इमेज है और ना ही कोई वॉल्यूम है, ठीक है, और यहाँ पे ना ही कोई बिल्ड बनी हुई है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अभी Docker जो कंपोज रन करते हैं, तो कंपोज रन करने में क्या होगा, ये हमारी जो Docker की कंपोज फाइल को रन करेगा और आ, हमारी जो भी सर्विसेज हमने डिक्लेयर करी है उसके अकॉर्डिंग ये क्या करेगा, हमारे कंटेनर्स की बिल्ड बना देगा। ओके, चलिए मैं यहाँ पे जो Docker कंपोज, अब इसको चलाने के लिए हमारे पास ये कमांड होती है Docker कंपोज अप, ठीक है। तो जब हम Docker कंपोज अप करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये फाइल को कॉल करके क्या करेगा, इनकी बिल्ड बना देगा और ये कंटेनर रन हो जाएंगे। ओके, तो देखो यहाँ पे मैंने हिट कर दिया Docker कंपोज अप, ये ऑटोमेटिकली अब क्या करेगा, ये इसकी फाइलें क्रिएट करेगा और इसकी वॉल्यूम क्रिएट करेगा, इमेज बनाएगा और कंटेनर रन होगा। हम अपने डेस्कटॉप पे चलते हैं, तो यहाँ पे देखो अभी हम कंटेनर पे पहले कुछ नहीं था, अभी हम जब कंटेनर पे आए तो यहाँ पे देखो ये इसने एक कंटेनर, दो कंटेनर रन करे, ये इसकी मेन सर्विस चल रही है। और सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको, सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पे बिल्ड बनी है, ठीक है, दो बिल्ड बनी है, एक तो एक तो ये Dockerfile है जो डीबी डॉट हमारी Dockerfile है और एक है ऐप स्लैश हमारी Dockerfile. दो बिल्ड बनी है यहाँ पे और उन दोनों बिल्ड के हमारा यहाँ पे जो मेन है कंटेनर रन हो रहे हैं। ओके, कंटेनर रन होने पे हमारी यहाँ पे क्या है, वॉल्यूम है, ये देखो जो उनके एक वॉल्यूम बन गई। अब वॉल्यूम का बेनिफिट क्या होता है, जो भी हमारे डेटाबेस होता है, जैसे मान लो आपने कंटेनर के अंदर कोई डेटाबेस में चेंजेस करे हैं बहुत सारे, तो उसमें क्या है, जब आप कंटेनर डिलीट भी कर दोगे बट आपकी जो वॉल्यूम है, आपका एग्जिस्टिंग जो आपने प्रीवियस काम करा हुआ है वो आपका स्टोर रहेगा उसमें, ठीक है, वो आपका डिलीट नहीं होगा। और अगर आप वॉल्यूम डिलीट कर देते हो तो जो भी आपका बैकअप और डेटा पड़ा होता है कंटेनर के अंदर वो सारा रिमूव हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ, अब यहाँ पे ये हमारा चल गया, तो मैं इसको ओपन करता हूँ। ये 3001 पोर्ट पे हमने चलाया था, तो मैं आपको एक मिनट जो हमारी कमांड है यहाँ पे देखो, ये देखो ये हमारी क्या है, यहाँ पे सर्विस रनिंग ऑन 3001 पोर्ट पे हमारा चल रहा है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे अभी रन करूँगा, ये देखो हमारी जो क्या है, अब हमने यहाँ पे मैंने आपको दिखाई थी सर्वर डॉट हमारी जो फाइल है, ये देखो server dot J S file. अब इसमें अगर आप जाओगे तो यहाँ पे देखो स्लैश, अगर स्लैश आएगा तो क्या करेगा, ऑटोमेटिकली ये सिलेक्ट करेगा हमारे कंटेनर के अंदर से जो डेटाबेस बना है उसके टेबल में से डाटा गेट करेगा और यहाँ पे हमें डिस्प्ले करवा देगा, ठीक है। और अगर मैं इसके स्लैश में टेस्ट लिखता हूँ तो यहाँ पे सिंपली इसने हमें क्या करवा दिया, हेलो प्रिंट करवा दिया। अब ये पूरे का पूरा जो भी डेटा आ रहा है हमारे कंटेनर के अंदर से चल रहा है, ठीक है। ये हमारी कनेक्टिविटी हो गई है प्रॉपरली MySQL के साथ और हमारे कंटेनर के साथ। अब जब हम इसमें जाएंगे जब हम इसमें जाएंगे तो अब इसमें क्या होगा, अब मैं आपको कंटेनर की स्ट्रक्चर बता देता हूँ। कंटेनर की जो स्ट्रक्चर है, जैसे अभी मैं कंटेनर में गया यहाँ पे, तो यहाँ पे जब मैं पहले अपना डेटाबेस को ओपन करूँगा तो डेटाबेस का मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये इसके लॉग्स हैं। अब उसके बाद हमारी जो यहाँ पे ये हमारा शेल रहता है, ये आप जब इंस्पेक्ट करोगे यहाँ पे ये आपको पूरे कंटेनर की डिटेल दे देगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कौन सी कमांड रन हो रही है, स्टेट क्या है, कौन सी इमेज यूज़ कर रहा है, पोर्ट बाइंडिंग क्या है, रन टाइम क्या है, माउंट पॉइंट भी आप चेक कर सकते हो, वॉल्यूम। अब यहाँ पे ये देखो वॉल्यूम यूज़ कर रहा है ये वाली, ठीक है, ये ये वॉल्यूम यूज़ कर रहा है। इन्वायरमेंट में आप देख सकते हो ये इन्वायरमेंट के इसके वेरिएबल्स हैं जो हमने सेट करे थे। ये देखो डेटाबेस आ गया, रेड हैट का हमने जो पासवर्ड दिया था, लेबल्स हमने यूज़ नहीं करे थे कुछ, और ये इसका नेटवर्क है जो हमने नेटवर्क यूज़ किया है इसका। ओके, ये आपको पूरी की पूरी यहाँ पे डिटेल अवेलेबल हो जाएगी। अब ये हमारा एग्जीक्यूट सेल है। अब मैं यहाँ पे आपको डेटाबेस में लॉगिन करके दिखा सकता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे MySQL hyphen user root और ये हमारा पासवर्ड, जो हमारा पासवर्ड था रेड हैट वन टू थ्री, ये देखो मेरा लॉगिन हो गया। मैं यहाँ पे शो डेटाबेसेस करूँगा, हाँ यहाँ पे मेरे पास देखो डेटाबेसेस आ गए। अब मैं यूज़ करता हूँ Node.js का और शो टेबल्स। अब ये देखो हमारे पास स्टूडेंट का टेबल आ गया। अगर मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके चेक करूँ, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, तो यहाँ पे हमारे पास जो एग्जैक्टली हमारे पास यहाँ पे डेटा आ रहा था, सेम डेटा हमारा वहाँ पे आ रहा है। ये देखो सेम डेटा हमारा हमारे एपीआई में हमें रिटर्न हो रहा है, ठीक है। तो ये था हमारा MySQL का कंटेनर। अब सेम मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे जो ऐप का कंटेनर है, तो सेम यहाँ पे आप लॉग्स चेक कर सकते हो, सेम इसका भी आप जो कॉन्फ़िगरेशन है, डिटेल है, वो चेक कर सकते हो। यहाँ पे बाइंड माउंट है, अब एग्जीक्यूट है। अब यहाँ पे अगर मैं आपको पी डब्ल्यू डी करके दिखाऊंगा तो ये देखो जो हमारी वर्क डायरेक्टरी थी वो यहाँ पे है। मैं इसको अगर एल एस करूँ तो जो उसने यहाँ पे कॉपी किया है हमारा, देखो डॉट डॉट करके जो भी सारी चीज़ें उसने कॉपी करी थी, लाइक इसमें क्या है, हमारी Docker फाइल आ गई, एंट्री पॉइंट डॉट एस एच आ गया, नोड मॉड्यूल्स आ गए, पैकेज आ गया और सर्व डॉट जेसन फाइल और पैकेज डॉट जेसन फाइल, सारी फाइलें जो हमने कॉपी करी थी वो हमारी इस वर्क डायरेक्टरी के अंदर प्रेजेंट हो गई, ठीक है। तो ये कंसेप्ट है सारा Docker फाइल के थ्रू हम कैसे कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। देन Docker कंपोज फाइल के थ्रू जो हमने Docker फाइल बनाई है उससे हम कैसे अपने कंटेनर रन कर सकते हैं और कैसे इमेजेस बिल्ड कर सकते हैं। तो ये एक छोटा सा कंसेप्ट था how We can create container with images and also with the help of MySQL database. So I hope guys ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, ठीक है। प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना नहीं भूलना। Thank you for watching guys.